हे गाइस, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पे। यहाँ पे आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं regression analysis का नेक्स्ट पार्ट, यानी कि इससे पहले वाले वीडियोस पे हमने कुछ फॉर्मूलाज और कुछ Practical Question को Solve किए थे। सेम उसी तरीके से आज भी हम इस क्वेश्चन को Solve करेंगे और इसको समझेंगे। कहीं पे भी कोई भी डाउट रहेगा तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको उसका रिप्लाई दूंगा। अगर अभी तक आपने चैनल Subscribe नहीं किया है तो चैनल Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम यहाँ पे क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ये रहा क्वेश्चन क्लास आपके सामने। The following tables gives that aptitude test scores and productivity indices of 10 workers, uh, selected at random. Then class यहाँ पे आपको टेबुलर फॉर्म में गिवन है aptitude test score and productivity index numbers, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हो एप्टीट्यूड टेस्ट टोटल गिवन है यहाँ पे एंड प्रोडक्टिविटी आपको गिवन है। Obtain the two regression equation and estimate first one the productivity index of the workers whose test score is 95 and second one the test score when the productivity index is a 75, right class. यहाँ पे आपको डेटा गिवन है और उसके बेसिस पे आपको यहाँ पे एस्टिमेटेड करने बोला हुआ है regression analysis का इक्वेशन, और उसके बेस पे आपको एक वैल-, एक वेरिएबल की वैल्यू गिवन है एंड then second question में नेक्स्ट वेरिएबल की वैल्यू गिवन है। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन फाइंड आउट करने के लिए गिवन है यहाँ पे the productivity index of the workers whose test score is 95, यानी कि यहाँ पे टेस्ट स्कोर 95 गिवन है और जो आपका टेस्ट स्कोर है क्लास वो एक्स है और प्रोडक्टिविटी इंडेक्स आपका वाई है, यानी कि एक्स की वैल्यू आपको फर्स्ट क्वेश्चन में गिवन है एंड then second question में आपको वाई की वैल्यू गिवन है 75। Then class इसके बेस पे आपको बताना है कि y and x की वैल्यू कितनी हो सकती है। तो यहाँ पे आपको दो तरीके से हमको Solve करना होगा। फर्स्ट तो ये आपका आएगा linear line of regression equation of x on a y and line of regression equation x on a y on a x। तो ऐसे दो आपको regression इक्वेशन Solve करने होंगे। तो फर्स्ट वन हमें फॉर्म करना होगा regression इक्वेशन, देन उसके बेस पे हम सम को Solve कर सकते हैं। तो चलिए क्लास इसको हम प्रैक्टिकली बेसिस पे देखते हैं और सीखते हैं। तो जैसे क्लास यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने टेबुलर फॉर्म में डेटा राइट डाउन कर लिया हुआ है। अब मैं इसको Solve करूँगा, लेकिन जैसे मैंने बताया कि इससे पहले हम क्या करेंगे कि एक इक्वेशन फॉर्म करेंगे। तो इक्वेशन फॉर्म करने के लिए हम यहाँ पे पहले फॉर्मूला देख लेते हैं, देन हम इसको Solve करते हैं क्लास। चलिए क्लास यहाँ पे देखेंगे line of regression equation of x on y, right. Then इसका फॉर्मूला आएगा क्लास x, जो मेन फॉर्मूला आपके पास यहाँ पे x equals to a dash plus b x y और ये y। देन क्लास सबसे फर्स्ट वन हमें फाइंड करना होगा यहाँ पे b x y equals to summation x minus x bar y minus y bar and whole upon Summation in the bracket y minus y bar the whole square. Clear? तो ये हो गया आपका x on a y। अब हम फाइंड आउट करेंगे y on a x। Class, uh, line of regression equation of y on x. Then class same y equals to a plus b y x and x. चलिए क्लास यहाँ पे b y x equals to summation x minus x bar y minus y bar and the whole upon summation x minus x bar the whole square. तो ये यहाँ पे फॉर्मूला आपको फाइंड आउट करने के लिए कि हम रिग्रेशन इक्वेशन किस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं। अब इसी फॉर्मूला को यूज़ करके हम क्या करेंगे, टेबल को Solve करेंगे। तो चलिए क्लास इस टेबल में क्या-क्या हमें इनपुट करना है, तो फर्स्ट वन हम फॉर्मूला देख लेते हैं। इसमें हमें चाहिए x minus x bar, y minus y bar और दोनों का मल्टीप्लाई। तो दैट इज मीन्स क्लास यहाँ पे मैं लिख देता हूँ x minus x bar, y minus y bar और x minus x bar, then y minus y bar, इसका इंटू हो जाएगा। एंड देन क्लास आफ्टर इसके बाद हमें और क्या फाइंड आउट करना है यहाँ पे, y minus y bar the whole square, x minus x bar the whole square. तो दैट इज मीन्स यहाँ पे x minus x bar the whole square और y minus y bar the whole square. तो ये हमें यहाँ पे अभी फाइंड आउट करना है। क्लियर? तो ये बन गया आपका टेबल। अब इसी टेबल के बेस पे हम क्या करेंगे, सम को Solve करेंगे। तो चलिए क्लास किस तरीके से हम सम Solve कर सकते हैं ये देखते हैं। यहाँ पे फर्स्ट वन हम निकालेंगे यहाँ पे x minus x bar. x minus x bar निकालने के लिए आपके पास होना चाहिए x बार, ठीक है। तो x बार किस तरीके से हम निकाल सकते हैं, तो यहाँ पे हम देखते हैं x बार निकालने के लिए फॉर्मूला है summation of x i upon n, y i equals to summation y i minus sorry upon n. यहाँ पे हमारे पास x bar and y bar निकालने के लिए फॉर्मूला है summation x i upon n, y i upon n. तो यहाँ पे मैंने x का प्लस कर दिया क्लास एंड y का प्लस कर दिया, दोनों की वैल्यू है 650 एंड n की वैल्यू कितनी होगी देखते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। टोटल कितना है n की वैल्यू n है, सॉरी, uh, 10 है क्लास हमारे पास। तो दैट इज मीन 650 डिवाइड बाई 10, 50 डिवाइड बाई 10। अब हम इसको डिवाइड कर देंगे क्लास तो आंसर मिल जाएगा 65 65। तो x bar and y bar कितना मिलेगा यहाँ पे 65। तो that is means x minus 65 y minus 65। Clear? तो चलिए यहाँ पे अब हम इसको माइनस करते हैं और इसकी वैल्यू देखते हैं कितनी आएगी। तो x माइनस 65, तो दैट इज मीन्स यहाँ पे माइनस में आ जाएगा class minus three zero five, then class seven and forty eight minus करेंगे 55 से, ठीक है, और बिगर नंबर साइन क्लास, तो दैट इज मीन 17, 53 माइनस करेंगे तो 12 And then seventy three class minus करते हैं आपको एट प्लस में bigger number sign then sixty five sixty five zero eighty two minus करेंगे क्लास देन आंसर आएगा सेवनटीन राइट अब हम इसको प्लस कर लेते हैं तो दैट इज़ मीन्स हमें इसका टोटल मिल जाएगा। माइनस माइनस वन साइड करेंगे and plus plus one side करेंगे। तो एट ट्वेंटी थर्टी सेवन ठीक है तो थर्टी सेवन माइनस में आएगा क्लास देन यहाँ पे ट्वेल्व ट्वेंटी एंड थर्टी सेवन तो दैट इज़ मीन्स इसकी वैल्यू आएगी zero okay then y minus y bar यानी कि y माइनस सिक्सटी फाइव कर देंगे अब। अभी जो y की वैल्यू है क्लास उसको हम सिक्सटी फाइव से माइनस करेंगे तो यहाँ पे बिगर नंबर साइन तो थ्री एंड देन सिक्सटी से माइनस करेंगे क्लास तो minus five minus three eighty से माइनस करेंगे तो fifteen bigger number sign positive है तो इसलिए प्लस एटी फाइव माइनस करेंगे क्लास तो ट्वेंटी फोर्टी माइनस करेंगे तो फिफ्टीन माइनस में बट यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आएगा माइनस में देन क्लास थर्टीन माइनस में सिक्सटी थ्री माइनस करेंगे तो minus three then minus five and eighty one minus करेंगे क्लास दैट इज में सिक्सटीन प्लस में बिगर नंबर साइन ओके चलिए अब इसको भी प्लस कर लेते हैं, कितना आएगा आंसर यहाँ पे। Then class minus minus first one plus कर लेते तो एट एट और यहाँ पे ये माइनस में है, ये माइनस में है। चलिए इसको प्लस कर लेते हैं, देखते हैं कितना आता है यहाँ पे। तो यहाँ पे हो गया था एट और plus thirty eight plus sixteen that is mean fifty four minus fifty four then class plus में देखेंगे तो eighteen thirty eight thirty eight plus sixteen तो ये भी फिफ्टी फोर हो गया क्लास तो इसको हम माइनस कर देंगे तो आंसर कितना आएगा? ज़ीरो तो चलिए अब माइनस करेंगे हम, यहाँ पे देखते हैं क्या करना है। Y x minus x bar y minus y bar ये फाइंड आउट करना है, यानी कि दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे। तो चलिए यहाँ पे इसका मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे फाइव थ्री यानी कि फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और ये माइनस में माइनस में है क्लास तो minus minus plus five three ज़ा फिफ्टीन ज़ीरो से करोगे तो ज़ीरो फिफ्टीन फाइव ज़ा seventy five twenty into seven one forty twenty five into seventeen करना है आपको। Then class twenty five into seventeen करेंगे तो फोर ट्वेंटी फाइव बट यहाँ पे पॉजिटिव आएगा माइनस माइनस प्लस ठीक है। थर्टीन इंटू ट्वेल्व करेंगे क्लास देन आंसर आएगा आपके पास थर्टीन टेन सा वन थर्टी और ये ट्वेंटी सिक्स तो that is means one fifty six positive में, ठीक है। यहाँ पे एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर माइनस में देन फाइव ज़ीरो ज़ा ज़ीरो एंड सिक्सटीन सेवनटीन का मल्टीप्लाई करेंगे क्लास देन इसका आंसर आएगा two forty two right sorry two seventy two ओके, तो ये वैल्यू हमें मिल गई है। अब हम क्या करेंगे, x minus x bar the whole square, y minus y the whole square निकालेंगे। तो चलिए x minus x bar the whole square, ये है आपके पास x की वैल्यू, ठीक है, x minus x bar the whole square, इसका कहते हैं यानी कि फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, थ्री का नाइन, जीरो का जीरो, फाइव का क्लास ट्वेंटी फाइव, सेवन का फोर्टी नाइन, सेवनटीन का टू एटी नाइन, ट्वेल्व का वन फोर्टी फोर, एट का सिक्सटीन, सॉरी एक्स एट का सिक्सटी फोर, जीरो, सेवनटीन का टू एटी नाइन। चलिए अब हम y minus y the whole square करेंगे, नाइन ट्वेंटी फाइव नाइन, फिफ्टीन का टू ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी का फोर हंड्रेड, देन ट्वेंटी फाइव का सिक्स ट्वेंटी फाइव, थर्टीन का one nine six, sorry one six nine, three का नाइन, फाइव का ट्वेंटी फाइव एंड सिक्सटीन का टू फिफ्टी सिक्स। चलिए अब हम इसका टोटल करेंगे क्लास, और एक क्लास अब हम इसका प्लस करेंगे तो इसका आंसर आएगा one thousand forty four. X minus x bar the whole square करेंगे, देन क्लास इसका आंसर आएगा eight ninety four, eight nine four. Then y minus y bar the whole square करेंगे क्लास तो वन थाउजेंड सेवन फिफ्टी टू। तो ये हमें मिल गया टोटल समेशन क्लास। अब हम क्या करेंगे, इसको फॉर्मूला में सब्स्टिट्यूट करेंगे एंड देन इसकी वैल्यू हम फाइंड आउट करेंगे। तो चलिए क्लास यहाँ पे वन बाय वन फॉर्मूला देखते हैं और उसको Solve करते हैं। चलिए क्लास यहाँ पे फर्स्ट वन हम, अ, अप्लाई करेंगे line of regression equation x on y. तो क्लास यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे आपको फॉर्मूला बताया सेम वही फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई करेंगे, लेकिन हम अब स्टार्ट करेंगे बी एक्स वाई से। देन क्लास का फॉर्मूला है summation x minus x bar y minus y bar and the whole upon summation y minus y bar the whole square. चलिए क्लास यहाँ पे हम वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, x minus x bar the value आया वन थाउजेंड फोर्टी फोर और y minus y the whole square आया क्लास हमारे पास वन थाउजेंड सेवन फिफ्टी टू। अब हम इसको डिवाइड कर देंगे क्लास, देखते हैं आंसर क्या आएगा इसका। इसका आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स ज़ीरो, राइट। तो बी वाई एक्स मिल गया अभी। चलिए क्लास अभी हम यहाँ पे ए डैश फाइंड आउट कर लेते हैं। ए डैश फाइंड आउट करने के लिए a equals to A dash equals to x bar minus b x y and y bar, right. तो चलिए यहाँ पे एक्स बार, एक्स बार अभी हमने फाइंड आउट किया था तो सिक्सटी फाइव आया था आंसर एंड देन इसका आंसर क्लास zero point six zero and into sixty five.
देन क्लास इसका आप कैलकुलेट कर लेंगे तो 65 माइनस थर्टी नाइन यहाँ पे आ जाएगा। एंड देन क्लास इसकी वैल्यू माइनस करेंगे तो हमें ए डैश मिल जाएगा। तो चलिए ए डैश कितना आएगा इसको माइनस करके देख लेते हैं। देन क्लास यहाँ पे आ जाएगा सिक्स दैट इज़ फोर्टी फाइव और टू तो दैट इज़ हो गया आपका सिक्सटी फाइव। तो ए की वैल्यू हमें मिल गई है ट्वेंटी सिक्स। अब हम क्या करेंगे, ये वैल्यू में आ, ये फॉर्मूला में हम वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे क्लास। तो चलिए क्लास यहाँ पे अब देखते हैं क्या होगा इक्वेशन। तो हम यहाँ पे इक्वेशन फाइंड आउट कर रहे हैं तो therefore class x equals to A dash कितना है ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट में फॉर्मूला लिख देता हूँ, A dash plus B X Y and Y. A dash twenty six, B Y X sorry B X Y class तो zero point six zero and Y की वैल्यू आएगी क्लास यहाँ पे गिवन नहीं है तो यहाँ पे हम वाई रखते हैं, तो दैट इज हमें ये इक्वेशन मिल गया। अब हम क्या करेंगे क्लास यहाँ पे एस्टिमेटेड करेंगे, estimated line of regression x when y equals to, तो यहाँ पे हमें y की वैल्यू गिवन है क्लास, ठीक है। जैसे हमने ये क्वेश्चन देखा था तो इसके अंदर जो फर्स्ट कंडीशन गिवन था उसमें आपको गिवन था कि x की वैल्यू कितनी होगी 95, एंड देन जो सेकंड क्वेश्चन गिवन था क्लास उसके अंदर हमें y की वैल्यू गिवन थी 75। तो यहाँ पे क्लास हमें y की वैल्यू गिवन है 75, जो एस्टिमेटिंग वैल्यू यहाँ पे गिवन है आपको यही y की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देनी है। तो x equals to twenty six plus zero point six zero और इंटू सेवेंटी फाइव। तो चलिए क्लास इसको हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, देन आंसर आएगा क्लास यहाँ पे देख लेते हैं इसका आंसर। 75 से मल्टीप्लाई करेंगे तो that is means zero zero then three carry तो 42, ठीक है। तो यहाँ पे 42 आंसर आ जाएगा और इसको आप ये हम प्लस कर देंगे क्लास। क्लास हमें x की वैल्यू यहाँ पे फाइंड आउट होगी 68, तो मैंने x की वैल्यू यहाँ पे राइट डाउन कर दिया क्लास, राइट। इसका नेक्स्ट सोल्यूशन यहाँ पे ओके। अब हम क्या फाइंड आउट करेंगे, line of regression, line of regression equation y on x, right. अभी हम y on x find out करेंगे तो सेम फॉर्मूला यहाँ पे भी बी वाई एक्स, यहाँ पे बी एक्स वाई है, ठीक है। न्यूमरेटर सेम होगा क्लास यहाँ पे summation x minus x bar y minus y bar and the whole upon summation, denominator change हो जाएगा यहाँ पे तो x minus x bar the whole square, right. तो ये आपके पास फॉर्मूला है क्लास। अब इसके अंदर वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे तो समेशन जो वैल्यू है न्यूमरेटर की ये सेम होगी, तो 1044 डिवाइड बाई यहाँ पे इसकी वैल्यू आएगी क्लास 894। अब हम इसको डिवाइड कर देंगे। तो चलिए क्लास इसको डिवाइड करने पे आपका आंसर देखते हैं कितना आएगा। ओके क्लास इसका आंसर आएगा 1.1678, ये वैल्यू मिल गई है। अब मैं क्या करूँगा यहाँ पे जिस तरीके से मैंने यहाँ पे ए फाइंड आउट किया था उसी तरीके से यहाँ पे भी ए फाइंड आउट करूँगा मैं। तो ए फाइंड आउट करने के लिए क्लास फर्स्ट वन यहाँ पे वाई बार आएगा और यहाँ पे हमने क्या देखा था, एक्स बार देखा था, then minus B Y X and x bar. Okay, तो y bar class same 65 और इसकी वैल्यू 1.1678 इंटू सिक्सटी फाइव।
तो फर्स्ट हम इसका मल्टीप्लाई कर देंगे क्लास एंड देन आंसर. और एक क्लास इसका मल्टीप्लाई कर दिया, देन इसका आंसर आएगा सेवेंटी फाइव नाइन्टी सिक्सटी यानी कि नाइन जीरो सिक्स जीरो। अब हम इसको माइनस कर देंगे क्लास, तो मुझे ए की वैल्यू यहाँ पे फाइंड आउट हो जाएगा। ओके, इसको माइनस करते तो माइनस में आएगा आपका ten point nine zero six zero. तो चलिए क्लास यहाँ पे मुझे ए की वैल्यू मिल गई है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एस्टिमेटिंग वैल्यू देख लूँगा, लेकिन इससे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इक्वेशन में ए की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दूंगा। तो मेरे पास इक्वेशन क्या है, y equals to A plus B Y X and X. Okay, तो यहाँ पे ए की वैल्यू आ गई माइनस में ten point nine zero six zero plus B Y X, B Y Y X मैंने अभी फाइंड आउट किया one point one six seven eight and X, और यहाँ पे क्लास वाई। और यहाँ पे अभी आपको एस्टिमेटिंग वैल्यू गिवन है class, line of regression y on x when class x equals to 95, right. तो ये आपके फर्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे गिवन था। देन क्लास अब जो x की वैल्यू है ये इस इक्वेशन में मैं सब्स्टिट्यूट कर दूंगा। तो चलिए क्लास यहाँ पे y इक्वल्स टू ए, ए की वैल्यू मैंने यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दी है। देन क्लास सेम हियर, सिर्फ मैं x की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दूंगा और x की वैल्यू कितनी आई मुझे 95। तो चलिए क्लास अब मैं इसका मल्टीप्लाई करके भी देख लेता हूँ वैल्यू कितनी आएगी मुझे। तो फर्स्ट वन ये जो वैल्यू है मैं इसको राइट डाउन कर ले रहा हूँ यहाँ पे। ओके, 95 से मल्टीप्लाई करना है मुझे, देखिए one point one six seven eight. हर क्लास इसका मल्टीप्लाई करने पे हमें आंसर मिल गया one ten point nine four one zero. Okay, then class अब हम इसको माइनस करेंगे बिकॉज यहाँ पे माइनस और यहाँ पे प्लस है, तो माइनस करने पे hundred point zero zero three five. ठीक है, तो ये वैल्यू आएगी। अगर मैं इसको अप्रोक्स लेता हूँ तो दैट इज मीन्स क्लास यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी हंड्रेड। तो दैट इज मीन्स वाई की वैल्यू मुझे कितनी मिल गई हंड्रेड, राइट। तो ये कॉन्सेप्ट था क्लास यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे अभी हमने क्या किया, टू लाइन, ठीक है, इसको Solve किया हमने x on y on y on x. तो ये एक बिगर डेटा था हमारे पास, ठीक है, जो भी हमने टेन का देखा था पूरा, ठीक है। इससे पहले हमने सब में भी डेटा Solve किए हुए, लेकिन ये बिगर डेटा था, ठीक है। और इस पर जो हमने फॉर्मूला अप्लाई किया हुआ है ये आपका x minus x bar y minus y bar का कॉन्सेप्ट था। आई होप क्लास ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है ये आपको समझ में आ गया होगा। कहीं पे भी कोई भी डाउट है तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको उसका रिप्लाई दूंगा। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। चलिए क्लास मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you for watching.